Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में top 5 IT courses के बारे में बताऊंगी। कौन से IT courses हैं जो आप आफ्टर 12th या ग्रेजुएशन आप कर सकते हैं। बेस्ट कोर्सेज हैं जिस पर आपकी सैलरी है, अगर इनको हम देखें ये कोर्स आप कर लेते हैं और ये कोर्स करने के बाद जब आपकी जॉब लगती है तो सैलरी भी आपको अच्छी खासी यहाँ पर मिलती है। साथ ही मैंने IT courses से रिलेटेड एक वीडियो और अपलोड किया हुआ है, अगर आपने अब तक वो विजिट नहीं किया है उसका लिंक मैं आपको आई बटन पर दूंगी, आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। उसमें मैंने IT courses के बारे में बताया है, जितने भी IT courses होते हैं उसके बारे में आपको एक्सप्लेन किया है। इस वीडियो में मैं आपको top 5 IT courses बताऊंगी जिनको करने के बाद अगर आपकी जॉब लगती है तो एक अच्छी सैलरी आपको मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकेगा। चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं फर्स्ट कोर्स कौन सा है जो आप कर सकते हैं। फर्स्ट यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी artificial intelligence. Artificial intelligence, इसको हम शॉर्ट में एआई कहते हैं। यह कंप्यूटर साइंस की ही एक फील्ड है। इसमें इस तरह की मशीन तैयार की जाती है, जैसा कि नाम से भी पता चल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, जो ह्यूमन बीइंग की तरह, इंसान की तरह वर्क करती हैं, वो मशीन तैयार की जाती हैं। सो अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं, आप ये कोर्स करना चाहते हैं, तब आपका साइंस सब्जेक्ट्स पढ़ना ज़रूरी है। आप अगर साइंस सब्जेक्ट से हैं तब आप ये कोर्स कर सकते हैं। साथ में अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं तो कौन-कौन से कॉलेजेस हैं, बेस्ट कॉलेजेस हैं जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं। सो, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी IIT Bombay, ISI Kolkata, IIT Madras, university of Hyderabad और भी कुछ कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं। आपको जो भी सूटेबल रहता है आप वहां से ये कोर्स कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी अगर आप ये कोर्स करते हैं तो आपको किस तरह से जॉब यहाँ पर मिलती है। तो कंप्यूटर साइंटिस्ट आप बन सकते हैं, गेम प्रोग्रामर या रोबोट साइंटिस्ट या सॉफ्टवेयर इंजीनियर आप बन सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पर जो आपको कोर्सेज के बारे में बता रही हूँ उन पर मैं ब्रीफली एक्सप्लेन करूँगी इस वीडियो में। सभी पर मैं एक्सप्लेन करूँगी डिटेल में, सेपरेट वीडियो अपलोड करूँगी सभी कोर्सेज के लिए आगे चल के। ओके फ्रेंड्स, सो चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। जो सेकंड कोर्स है वो है नैनो टेक्नोलॉजी। नैनो टेक्नोलॉजी जो फील्ड है इसमें सूक्ष्म चीज़ों की स्टडी की जाती है। इसके नाम से ही पता चल रहा है, नैनो का मीन्स होता है सूक्ष्म। यह कोर्स काफ़ी पॉपुलर है, पसंद किया जाता है स्टूडेंट के द्वारा। इसको करने के बाद आपको food, beverage, medicine, agriculture, biotechnology, space research में आपको अच्छे अवसर मिलते हैं जॉब के लिए। साथ में आप इसमें बीई, बीटेक, पीजी आप कर सकते हैं। और अगर हम यूनिवर्सिटी या कॉलेज अगर हम देखें तो Pune university, Delhi university, IIT Mumbai, IIT Kanpur, इसके अलावा भी कई यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं जो ये कोर्स करवाते हैं। आपको जो भी सूटेबल रहता है आप वहाँ से कर सकते हैं।
इसकी अगर हम सैलरी देखें तो पच्चीस हज़ार से चालीस हज़ार आपकी यहाँ पर सैलरी पर मंथ रहती है। तो ये कोर्स भी आप कर सकते हैं, इसमें भी आपका एक अच्छा कैरियर इसमें आप बना सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं साइबर सिक्योरिटी या IT सिक्योरिटी। साइबर सिक्योरिटी जैसे कि हम देखते हैं इंटरनेट का यूज़ दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, इसकी काफ़ी फ़ायदे हैं। इंटरनेट के थ्रू हम बहुत से काम घर पर बैठे कर लेते हैं, साथ ही हमें नॉलेज भी मिलती है, एजुकेशन फील्ड में भी हमें काफ़ी हेल्प रहती है इंटरनेट से। लेकिन वहीं दूसरी तरफ इसके नुकसान भी हैं। साइबर क्राइम काफ़ी बढ़ गया है, जैसे कि हैकिंग होना, अपना अपना जो पर्सनल डाटा है चोरी हो जाना, इस तरह के कई जो साइबर क्राइम हैं आजकल काफ़ी साइबर क्राइम बढ़ गया है और इसको देखते हुए साइबर फील्ड में काफ़ी अवसर बढ़ गए हैं। आप IT security या साइबर सिक्योरिटी में डिग्री कर सकते हैं, डिग्री अवेलेबल है, आप डिग्री कर सकते हैं, इसमें काफ़ी अवसर हैं, आप अपना कैरियर इसमें बना सकते हैं। ये जिस तरह से जैसे कि मैंने बताया साइबर क्राइम काफ़ी बढ़ गया है, तो उस हिसाब से साइबर सिक्योरिटी के लिए भी काफ़ी अवसर बढ़ गए हैं अगर आप इसमें अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। आप इसमें डिग्री कर सकते हैं, जो भी आपको सूटेबल रहे आप कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर जॉब देखें, आप किस तरह से जॉब लेते हैं, तो security administrator, information security analyst, cyber policy analyst, इस तरह की जॉब हैं जो आप यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको तीन ही मेंशन की हैं। अगर हम सैलरी देखें तो चार लाख से पाँच लाख का पैकेज आपका रहता है पर ईयर का। सो आप ये भी कोर्स कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग ये कोर्स भी आप कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट के पास कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग डिग्री है वे इस फील्ड में बहुत अच्छा अपना कैरियर बना सकते हैं। आप इसे इसमें आप कंप्यूटिंग सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं, जिससे आपका इसमें काफ़ी अवसर मिलेंगे और आपको आसान हो जाएगा इस फील्ड में जाना। सैलरी देखें तो पाँच लाख से बीस लाख का पैकेज रहता है पर ईयर। सो आप ये कोर्स भी कर सकते हैं। अब हम अगर इसका जॉब देखें, आप किस तरह से जॉब ले सकते हैं, तो सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट, IT architect या क्लाउड सॉफ्टवेयर इंजीनियर आप इसमें बन सकते हैं। सो ये है फोर। अब हम देखते हैं नेक्स्ट फिफ्थ जो आपका कोर्स है जो आप कर सकते हैं वो है ग्राफिक डिज़ाइन। ग्राफिक डिज़ाइन के बारे में मैं आप जो सेपरेट वीडियो है अपलोड कर चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है लिंक आई बटन पर आपको दे दूंगी, वहाँ से आप उसको चेक कर लीजिएगा। फुली एक्सप्लेन किया है। ग्राफिक डिज़ाइन भी काफ़ी पॉपुलर है, इसमें भी काफ़ी लोग इसको पसंद करते हैं। इसमें अगर हम कोर्स देखें तो आईआईटी दिल्ली, बॉम्बे, दिल्ली यूनिवर्सिटी से आप इसको कर सकते हैं। इसके अलावा अगर इसका फुल एक्सप्लेनेशन मैंने वीडियो अपलोड किया है, वहाँ से ज़रूर इसको चेक कर लीजिएगा आप। सो friends, ये थे five top five IT courses के बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ब्रीफली एक्सप्लेन किया है। अगर आप कमेंट करते हैं, वैसे मैं इन पर वीडियो अपलोड करूंगी, सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगी, लेकिन अगर आप जल्द से जल्द चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं जल्द से जल्द कोशिश करूंगी अपलोड करने की। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो या वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके।
साथ ही मेरा second channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप ज़रूर उसको विजिट कर लीजिएगा। मैं GK, reasoning, riddles, puzzles लाती हूँ। अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चैनल पर जाइए, विजिट कीजिए। अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.